खरखोदा में धान किस्म पंद्रह सौ नौ को एमएसपी से कम रेट पर खरीदने पर आढ़तियों व किसानों में रोष। खरखोदा अनाज मंडी में धान की खरीद एमएसपी से कम मूल्य पर खरीदने से किसानों व आढ़तियों में रोष है। मंडी आढ़ती प्रधान नरेश दहिया का कहना है कि एक दिन पहले ही एसडीएम व मार्केट कमेटी के अधिकारियों के साथ बैठक में स्पष्ट कहा गया था। वह सरकार का पत्र भी जारी हो रखा है, जिसमें स्पष्ट कहा गया है कि धान किस्म 1509 का एमएसपी मूल्य एक हज़ार आठ सौ अठासी रुपये है। इससे कम की राशि में यह धान नहीं खरीदा जाएगा। अगर कम राशि में खरीद होगी तो उसका कारण बताना होगा। लेकिन वीरवार को खरखोदा अनाज मंडी में 1400 से लेकर 1801 रुपये तक यह धान खरीदा गया है, जो एमएसपी से बहुत कम है। यहाँ पर किसानों के अधिकारों का हनन किया जा रहा है। जो धान कम राशि में खरीदा गया है, रजिस्टर में उसका कारण भी दर्ज नहीं किया गया। आड़तियों व किसानों की मांग है कि एमएसपी से कम लागत पर उनके धान की खरीद न की जाए। मंडी आड़ती प्रधान नरेश दहिया का कहना है कि एसडीएम श्वेता सुहाग की मौजूदगी में जो निर्णय लिए गए थे, मार्केट कमेटी उन्हें नजरअंदाज कर रही है। सैकड़ों किसानों ने नहीं कराया पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन, अब आ रही दिक्कतें। ऐसे बहुत से किसान हैं जिन्होंने अपनी धान की, की फसल को मेरी फसल मेरा ब्यौरा पोर्टल पर रजिस्टर्ड नहीं करवाया। अब ऐसे किसानों को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। किसानों को इस दिशा में सरकार द्वारा जानकारी दी जानी चाहिए। एसडीएम श्वेता सुहाग का कहना है कि एमएसपी केवल उन्हीं किसानों को मिलेगा जो मेरी फसल मेरा ब्यौरा पोर्टल के तहत रजिस्टर्ड होंगे। पंद्रह सौ नौ धान का एमएसपी मूल्य भी उन्हीं किसानों को दिया जा रहा है जिनकी फसल मेरी फसल मेरा ब्यौरा पर दर्ज है। जिन किसानों की फसल रजिस्टर्ड है और जिनका ध्यान जिनका धान भी एमएसपी से कम दाम पर खरीदा जा रहा है, तो ऐसे किसान 11 से 12 बजे तक अनाज मंडी में मार्केट कमेटी के दफ्तर में ही एसडीएम को शिकायत दे सकते हैं, जिनकी शिकायतों का समाधान किया जाएगा। Haryana के कई हलकों में हल्की बारिश की संभावना, बदल रहा मौसम का मिजाज। Haryana में मौसम का मिजाज बदलने लगा है। प्रदेश के कई इलाकों में मौसम विभाग ने आज हल्की बारिश का अलर्ट जारी किया था, जिसके चलते सुबह करीब साढ़े आठ बजे भारतीय मौसम विभाग की तरफ से Haryana के कई इलाकों में हल्की बारिश का अलर्ट जारी किया गया था। वहीं प्रदेश में अब बादलवाई से मौसम का लगातार मिजाज बदल रहा है। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक प्रदेश में अगले एक दो दिन में बदलाव की संभावना है, जिसके चलते हल्की बारिश की संभावना जताई जा रही है। मौसम विभाग के मुताबिक 24 अक्टूबर तक मौसम परिवर्तनशील रहने की संभावना है।
भारत मौसम विभाग की तरफ़ से दिल्ली के आसपास लगते इलाकों में मौसम में बदलाव के संकेत दिए गए हैं। इन इलाकों में गहरे बादलों के चलते मौसम में लगातार बदलाव देखा जा रहा है। इस अलर्ट के मुताबिक दक्षिण पश्चिम, दक्षिण दिल्ली, फर्रुखनगर, गुरुग्राम, चरखी दादरी, खतौली के आसपास के कई क्षेत्रों में हल्की से थोड़ी ज़्यादा बारिश होने की संभावना जताई थी। Haryana में 24 अक्टूबर तक मौसम आमतौर पर एक और परिवर्तनशील लेकिन साथ ही खुश्क रहने की संभावना जताई जा रही है। तो वहीं जहाँ पूर्वी से उत्तर पश्चिमी हवाएँ भी चल सकती हैं, जिसके कारण तापमान में हल्की गिरावट होने की संभावना है। वहीं इसी दौरान अधिकतम तापमान 31 से 34 डिग्री व न्यूनतम तापमान 10 से 13 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने की कयास लगाए जा रहे हैं।